हेलो दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों सरकारी नौकरी में लगातार जो लोग फेल हो रहे हैं उनके लिए वीडियो होगा। मेरा पूरा प्रयास रहेगा कि आपके अंदर एक आग जगाया जाए और आप जो है एकदम पॉइंट टू पॉइंट पढ़ें और इस बार जो है सिलेक्शन ले लें। बहुत सारे लोगों का ऐसा बोला गया होगा घर पे या परिवार में या दोस्तों ने बोला होगा कि क्या तैयारी कर रहे हो, रेलवे ग्रुप डी में भी आपका तैयारी नहीं हो पाया या जो है सिलेक्शन नहीं हो पाया, क्या गलती रह रही है आपको, वहां पर आपको मैं लेके चलूंगा कि कहां कहां पर जो है आपसे गलती हो रही है, फिर वही गलती तो आप नहीं कर रहे हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट दोस्तों कि क्या आप वो पढ़ते हैं जो परीक्षा में पूछा जाता है या जो है आप विद्वान बनते हो। विद्वान बनने का मतलब यह है कि जो एग्जाम में आएगा और उसको हम पढ़ते नहीं हैं, हम पूरा यहाँ पर सिलेबस क्या क्या पढ़ते रहते हैं, I S P C S की तैयारी करने लगते हैं, ठीक है। एग्जाम दोस्तों देखिए एक ही चीज मैं बोलूंगा, कोई भी एग्जाम हो उसका अलग एक पैटर्न होता है, क्वेश्चन पूछने का तरीका होता है, हर एक चीज दोस्तों देखिए पैटर्न आपका चेंज होता है, ये मैं मानता हूं। लेकिन अभी तो आपके पास रेलवे में जो लोग जाना चाहते हैं उनके लिए एक पैटर्न है। अभी पिछले साल आपका एग्जाम हुआ है तो वो एक पैटर्न है दोस्तों। तो यहाँ पर आप क्या करते हैं, आप पॉइंट टू पॉइंट यानी कि वो एग्जाम में जो आएगा वो पढ़ते हो या फिर आप विद्वान बनते हो। विद्वान बनने के लिए कोई लिमिट नहीं है दोस्तों, आप पढ़ते रहिए, पीएचडी कर लीजिए या आप पढ़ते ही रहिए, पढ़ते रहिए, पूरा जीवन चला जाएगा, सीखते रहिए। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको जरूरत किस चीज की है, नौकरी की है ना। तो यहाँ पर ग्रुप डी या आपको जो है एनटीपीसी निकालना है दोस्तों, तो आप एनटीपीसी और जो है रेलवे ग्रुप डी को फोकस लेके चलेंगे ना, ना कि जो है आपको विद्वान बनना है। विद्वान बनना है तो अलग बात है दोस्तों, ठीक है। ये आपकी सबसे बड़ी गलती है दोस्तों कि पॉइंट टू पॉइंट नहीं पढ़ते हैं आप। बहुत सारे ऐसे यूट्यूब पर है चैनल की जो, जो दिन भर पढ़ाते रहते हैं, दिन भर पढ़ाते रहते हैं, इतना आपके पास मैटर दे देंगे, इतना आपको पीडीएफ दे देंगे दोस्तों। देखिए एक तो चीज मैं बता दूं, पीडीएफ मैं नहीं देता हूं, देखिए पीडीएफ मैं बनाया रहता हूं लेकिन मैं पीडीएफ नहीं देता हूं, क्योंकि जब तक आप लिखेंगे नहीं आपको पता कैसे चलेगा कि क्या क्या चीज इसमें गलती हो रही है या मैं कुछ गलत लिख रहा हूं। तो जो लोग लिखते हैं ना वही वहां पर पकड़ पाते हैं, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कि जो भी मैं करंट अफेयर सुबह में देता हूं दोस्तों, देखिए 10 मिनट से लेकर 15 मिनट सिर्फ आपको सुबह में देना है, लेकिन वो भी आप लोग नहीं देते हैं। वैसा वैसा क्वेश्चन जहां पर ध्यान नहीं जाता दोस्तों। देखिए करंट अफेयर अगर आपको खुद से तैयार करना है तो आधा से आधा से एक घंटा जो है है मैक्सिमम एक घंटे में आप करंट अफेयर अपना तैयार कर सकते हैं, हर एक न्यूज़पेपर से छांट सकते हैं, ठीक है, या कोई भी न्यूज़ जो देते हैं उनसे। या फिर दोस्तों 10 से 15 मिनट आप हमारे वीडियो पे दीजिए, जो सुबह में एक वीडियो जो है अपलोड होती है 8 बजे के आसपास में, उससे पहले ही अपलोड हो जाती है, तो उसको देखा कीजिए दोस्तों। हर एक जो है हर एक सेक्शन से जो भी क्वेश्चन आपके जो भी करंट की चीजें होती हैं उनको उसमें लिया जाता है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, जो आप गलती करते हैं, क्या आप पिछले वर्षों का जो है प्रश्न पत्र जो आपके होते हैं, प्रश्न जो होते हैं उनको सॉल्व करते हैं कि उसको भी परीक्षा के दिन के लिए छोड़ देते हैं। मतलब परीक्षा के दिन के मतलब दोस्तों बहुत सारे लोग ये सेट जो है 35 वाला सेट उठा लेंगे या 135 का सेट जो रहेगा उसको उठा लेंगे, 40 का सेट उठा लेंगे, लेकिन जब आप देखेंगे तो परीक्षा आना बाकी है, 15 दिन परीक्षा बाकी है और उनका सेट जो जितना पूरा हुआ होता है, मैं बताता हूँ 5 से 6 सेट उनका पूरा हुआ होता है, ठीक है। और खरीद रहेंगे 40, 135, इतने इतने सेट ये रखे रहेंगे, लेकिन यहाँ पर 5 या 6 सेट मैक्सिमम ये अभी तक सॉल्व किए रहते हैं और परीक्षा के दिन के लिए छोड़े रहते हैं। जब परीक्षा में 5 दिन 4 दिन रहता है तो ये सेट लगाना शुरू करते हैं। तो आप क्या होंगे, आप खुद से सोचिए, आप फेल होंगे या पास होंगे, ठीक है। यही आपकी मेन जो है गलतियां हैं। चलिए नेक्स्ट गलती की बात करते हैं, क्या क्या आप गलती करते हैं, आपको करना क्या चाहिए। देखिए दोस्तों, आपका लाइफ है दोस्तों, आप कितना टाइम लेते हैं कितना नहीं है, ये सब चीज़ें आपके ऊपर दोस्तों। कम समय में ज़्यादा चीज़ें लेने का प्रयास करिए। आज ये ज़माना नहीं है कि मैं गांव का हूं, मैं शहर का हूं, मेरे को किताब नहीं है, मेरे को पैसा नहीं है दोस्तों। तो आप जान रहे हैं हर चीज़ ऑनलाइन हो गया है। व्हाट्सएप पे ऐसे ऐसे ग्रुप चल रहे हैं जो कि पीडीएफ ऐसे ही शेयर करते हैं। हर एक चीज़ जो है किसी से छिपा नहीं है। हर एक यूट्यूब चैनल फ्री में पढ़ा रहे हैं, कुछ कुछ जो है पेड भी चला रहे हैं दोस्तों। तो वो भी समझ लीजिए कि हम नाम मात्र पैसे पे पढ़ाते हैं, ठीक है, क्योंकि वहां पर उनको ऑडियंस मिलती है तो उनका जो है पैसा वो जो है रिक्वायरमेंट वो पूरा हो जाता है। तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों कि जो है रेलवे ग्रुप डी बहुत ही छोटा जॉब है या कोई भी जॉब छोटा नहीं है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर कंपटीशन एकदम हाई चल रहा है। क्यों हाई चल रहा है मैं फिर बता दूं कि हर चीज फ्री हो चुका है, आप जान रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है कि मैं रूरल एरिया से हूँ, मैं इस जाति से हूँ, मैं इस धर्म से हूँ, ये सब चीजें नहीं चलेगा, ये सिर्फ बहाना है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, जो आप गलती करते हैं परीक्षा के आने के 15 दिन 20 दिन पहले दोस्तों आप क्या करते हैं, पिछले वर्ष का जो है क्वेश्चन और अभी तक आपका करंट अफेयर तैयार नहीं होता है। ये एकदम सच्चाई है दोस्तों। करंट अफेयर रोज का काम है। करंट अफेयर 10 से 15 मिनट आप दे देंगे Dekho Sikho Study को तो कुछ भी घटेगा नहीं दोस्तों। 10 से 15 मिनट सुबह का आप देंगे तो आपके करंट अफेयर रोज का काम है दोस्तों। एक छह महीने का करंट अफेयर लेके आप बैठेंगे तो कितने पॉइंट उसमें दोस्तों आप जो है कवर कर पाएंगे। जो चलता रहता है न्यूज में, आपने मान लीजिए यूट्यूब पर ही न्यूज देखा, ठीक है, अब आप करंट अफेयर में देखेंगे, फिर आप कहीं और करंट में देखेंगे तो आपको तुरंत वो चीजें याद हो जाएंगी। एक दो साल तीन साल के लिए आपकी वो चीजें याद हो जाएंगी, तो तुरंत क्वेश्चन एग्जाम में आएगा तो आप तुरंत बता देंगे, ठीक है। तो यहां पर गलती जो आपको नहीं करनी है, 15-20 दिन पहले दोस्तों जो है एग्जाम आपके आने से पहले आपका पूरा जो है पिछला वर्ष कितना सारा सेट आया है, मतलब अभी रेलवे ग्रुप डी या एनटीपीसी की बात कर लें, एनटीपीसी ये सिर्फ एग्जांपल है, किसी भी जो है परीक्षा पे ये लागू कर सकते हैं आप। रेलवे ग्रुप डी की बात करें दोस्तों तो इसके सारे जो है आपके जितने भी आप 2018 में आपका एग्जाम हुआ है, जितने भी सेट आपके हुए दोस्तों, 135 के करीब आपके सेट हुए हैं, तो ये सारे आपके 15 दिन 20 दिन पहले ही आपके परीक्षा के कवर हो जाने चाहिए। जी हाँ दोस्तों, मैं सही कह रहा हूं। आप नहीं मानेंगे तो फिर वही हाल होगा जो अभी तक जो आप चल रहे थे, जिस रास्ते पे आप चल रहे थे वही आपका अंजाम भी होगा।
तो जो है 135 सेट मैं बोल रहा हूं, मजाक नहीं है सॉल्व करना, लेकिन दोस्तों करिए, आपको जॉब चाहिए तो करिए, वो करना होगा दोस्तों कि आप जब सो जाए ना तो भी सोए में भी आपसे कोई क्वेश्चन पूछे तो आपको समझ में आए कि अरे ये तो मैंने किया था, और ऑप्शन दे तो तुरंत आपको आंसर मुंह से निकले। ये कब होगा? जब 135 वाला जो सेट है ये कम से कम दो बार तो कम से कम तीन बार जो है आप सॉल्व किए रहेंगे तब, ठीक है। क्योंकि 135 में जब आप 135वां ये 100 पार करेंगे ना तो पीछे से भूलना स्टार्ट करता है, तो दो से तीन बार उसको करना जरूरी है। ये कब करना है दोस्तों? 15-20 दिन पहले ही परीक्षा के आपके ये तैयार रहना चाहिए, ठीक है। जब सभी लोग क्या करेंगे, जब सभी लोग पढ़ना स्टार्ट करेंगे तब दोस्तों आप क्या करेंगे, प्रैक्टिस करना स्टार्ट करेंगे। अब देखिए प्रैक्टिस क्या होता है। देखिए कई लोग सोचते हैं प्रैक्टिस में कि जब एग्जाम आएगा ना तो जो है पढ़ना स्टार्ट करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, तुरंत का तुरंत याद रहेगा, क्वेश्चन कर देंगे। देखिए दोस्तों जब आप प्रैक्टिस करेंगे ना, जो 15 दिन 20 दिन पहले मैं बता रहा हूँ अपना सिलेबस आप कंप्लीट कर लिया रहेंगे, तो दोस्तों प्रैक्टिस करेंगे तो आपको जो है वो चीज़ें तीसरी बार चौथी बार आप पढ़ेंगे तो मान लीजिए कोई बाई चांस गलती ही होती है तो आपको क्या पता चलेगा दोस्तों। सबसे पहले तो जो प्रैक्टिस करने का फायदा होता है दोस्तों कि मान लीजिए एक घंटे का या दो घंटे का जितने देर का आपका पेपर है उतना देर आप बैठना स्टार्ट कर देंगे। साथ ही साथ दोस्तों क्वेश्चन के लास्ट तक जाना स्टार्ट कर देंगे। कई लोग ऐसे हैं कि जो कि पेपर में वन से लेकर क्वेश्चन सौ तक मान लीजिए है तो ये सौ तक पहुंच ही नहीं पाते हैं, ये वन से लेकर नब्बे अस्सी में ही ये जो है इनका टाइम अप हो जाता है। मतलब ये क्वेश्चन जा ही नहीं पाए तो करेंगे क्या, बीस क्वेश्चन में से ये दस भी क्वेश्चन सही करते लेकिन ये यहां तक पहुंच ही नहीं पाए। तो यहां से भी आपको प्रैक्टिस जो है लास्ट में जो आपका पंद्रह बीस दिन होते हैं उसमें सिर्फ आपको प्रैक्टिस करना है, ये नहीं याद करना है। याद तो हो ही जाएगा क्योंकि आप गलती करके जब आप आंसर की देखेंगे तो आपको पता ही चल जाएगा। तो दोस्तों आपको पंद्रह बीस दिन पहले यानी कि तैयारी करने के लिए कम से कम दो से तीन महीने पहले दोस्तों एकदम अपने आप को झोंक दीजिए, ठीक है। जितना दिन जब भी आप मेरा वीडियो देख रहे हो एकदम झोंक दीजिए और 135 के 135 सेट जो है पूरा आप सॉल्व कर जाइए। उसके बाद जो है एग्जाम से 15-20 दिन पहले जब आप प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ ये बंदा सही कह रहा था। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट की, उन्हीं लोगों से पढ़िए जिसको मान लीजिए आपको तो जिसका समझ में आता है उससे आप पढ़ सकते हैं, लेकिन दोस्तों उन्हीं से पढ़ेंगे तो आपका समय बचेगा। जो पॉइंट टू पॉइंट बात करते हैं, पॉइंट टू पॉइंट मतलब दोस्तों देखिए मान लीजिए कि 135 आपका सेट है, ठीक है, मैं क्वेश्चन करवा रहा हूं जो है एसएससी एसएससी सीजीएल लेवल का, ठीक है, और यहां पर जो है रेलवे ग्रुप डी का आपका एग्जाम है, ठीक है, या फिर मैं यहां पर पीसीएस के लिए आपको लेके चल रहा हूं, पीएससी के लिए आपको लेके चल रहा हूं, तो कोई भी, मैं अपना ही नहीं एग्जांपल बता रहा हूं, कोई भी इतना बड़ा बड़ा जो है पेपर लेके चलना स्टार्ट कर देता है और पूरा एकदम पढ़ाना शुरू कर देता है दोस्तों। तो आपको क्या करना है, अगर 135 सेट की बात करें दोस्तों और 100 आपके क्वेश्चन है तो दोस्तों इसमें आप डबल जीरो यहाँ पर आप जान रहे हैं कि इसमें जुड़ेगा 100 का अगर क्वेश्चन है तो, ठीक है, तो यहाँ पर 13,500 दोस्तों आपके क्वेश्चन हो जाते हैं। अगर यही क्वेश्चन आप दो दो बार कर लें तो क्वेश्चन में क्या होगा, Reasoning में बहुत होगा तो क्वेश्चन एक या दो आपका जो है पैटर्न से अलग आ जाएगा, मतलब थोड़ा बड़ा जो है आपके पेपर से अलग आ जाएगा। तो दो क्वेश्चन मान लीजिए छूट ही गया।
और जो क्वेश्चन आएगा दोस्तों मैथ और Reasoning में वही क्वेश्चन होगा, बस सिर्फ आपका अंक चेंज कर सकते हैं। अब जीएस में भी दोस्तों क्या करेंगे, वो साइंस तो चेंज करेंगे नहीं, तो साइंस वही आपका आएगा। तो जो आपने 135 सेट में सॉल्व किया है वो भी आप आसानी से कर लेंगे। बात करेंगे करंट की, करंट में बोल ही रहा हूं कि सुबह का जो है देखा करिए, नहीं तो वही अंजाम होगा जो पिछले आपके एग्जाम में आपका हुआ है, ठीक है। तो आप सभी लोग जो तैयार हो जाइए और जो है जो भी मैं देता हूं उस पर एकदम तैयारी के साथ लगिए। दोस्तों मैं कोई भी बड़ा वीडियो नहीं बनाता हूं, 20 मिनट से कम ही मेरे जितने सारे जो है वीडियो होते हैं 20 मिनट से कम ही होते हैं। पॉइंट टू पॉइंट मैं बात करता हूं, जो भी एग्जाम में आपके पूछे जा सकते हैं। अभी जो कितने करंट में जितने सारे आपके वीडियोस आए हैं दोस्तों, पॉइंट टू पॉइंट मैंने बात किया है, सभी को देखा करिए। बहुत ही दुख होता है जब मेरे करंट अफेयर आप नहीं देखते हैं और इतने मेहनत के बाद कई लोग बोलते हैं कि सर पीडीएफ दे दीजिए, पीडीएफ दे दीजिए। तो दोस्तों देखिए पीडीएफ दे देंगे फिर आप रखा ही रह जाएगा। आप खुद सोचिए कितने आपके व्हाट्सएप ग्रुप में पीडीएफ आते हैं और कितने आप पढ़ते हैं, ठीक है। तो आप 15 से 20 मिनट जो है आप सुबह में दिया कीजिए। साथ ही साथ दोस्तों जो है मैथ के और जो छोटे छोटे ट्रिक्स आते हैं उनको देखा कीजिए। एग्जाम में जो आपके पूछे गए क्वेश्चन होते हैं सिर्फ मैं आपको वही देता हूं। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ अब मैं आपको वही पढ़ाता हूं जो प्रीवियस ईयर में आपके पूछे गए हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए, रेलवे ग्रुप डी वालों के लिए, साथ ही साथ एनटीपीसी वालों के लिए एक मोटिवेशन के लिए वीडियो बनाया है दोस्तों। इसका जो है मेन मकसद यही है कि आप लोग के अंदर एक आग जगाया जाए और जो लोग घंटों घंटों तक जो क्लासेस चलाते हैं दोस्तों उनमें कोई गलती नहीं है दोस्तों। लेकिन एक बात समझिए, जब आपके पास छोटा में जो है डाटा है, आप 10 बुक 20 बुक खरीद के और एकदम मतलब आप जो है एक सिलेबस को बिखरा रहे हैं, सिलेबस को बिखराने से कुछ नहीं होगा दोस्तों। सिलेबस को जो है आप समेटिए। समेटने का मतलब यह है कि पॉइंट टू पॉइंट बात करिए। सुबह का करंट अफेयर आप अगर तैयार रखें तो जीएस कहां से पूछेगा, साइंस आपने तैयार कर रखा है 135 पेपर का, तो दोस्तों कहां से क्वेश्चन पूछेगा, मैथ में अंक ही चेंज करेगा। तो आशा करते हैं दोस्तों कि आप समझ चुके होंगे और जो लोग आपसे बोले हैं कि रेलवे ग्रुप डी में भी तुम्हारा नहीं हुआ तो उन सभी लोगों को इस बार आप जवाब देंगे। आशा करते हैं दोस्तों कि हमारा प्रयास, हमारे वीडियो आपको पसंद आएगा। आप सभी लोग समझदार हैं, क्या करना है क्या नहीं करना है आप सभी लोग जानते हैं। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आपके कुछ सुझाव सजेशन हो या इस वीडियो के बारे में, इस सच्चाई के बारे में आपको जो भी जैसा भी लगा कमेंट बॉक्स में जो जो लिखिएगा दोस्तों। और अगर आपने Dekho Sikho Study इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो नीचे रेड बटन है सब्सक्राइब और बगल में एक बेल आइकन है, Dekho Sikho Study जो, जो सब्सक्राइब के लिए साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहे। देखते रहिए Dekho Sikho Study. मिलते हैं वीडियो में, धन्यवाद।